हेलो दोस्तों, आज के दिन की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। और विद्यालयों में आजकल वार्षिक उत्सव चल रहे हैं और आपने भाषण देना हो अगर, तो उसमें एक तो आप ये ध्यान रखें कि प्रतिभाशाली बच्चों के बारे में आप जरूर बोलें। और यही भाषण अगर आपको लिखा हुआ चाहिए, टाइप किया हुआ, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, उस लिंक पर क्लिक करें। हमारी website healerbaba.com पर यह पूरा स्पीच आपको मिलेगा। आप अपने स्पीच को ऐसे शुरुआत कीजिए, अभिभावकों के बारे में जैसे स्पीच है उनके बारे में जरूर आप बोलिए। शिक्षक से शुरुआत कीजिए। शिक्षक के बिना ये दुनिया क्या, कुछ भी नहीं, बस अंधकार यहाँ। शत शत नमन उन शिक्षकों को जिनके कारण रोशन सारा जहां। सबसे पहले समाज के निर्माता अध्यापकों, गुरुजनों को प्रणाम करता हूं। राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय के वार्षिक समारोह में उपस्थित माननीय मुख्य अतिथि श्री, विशिष्ट अतिथि श्री एवं गांव से आए हुए युवाओं, बुजुर्गों, बच्चों के अभिभावकों, नारी शक्ति और प्यारे विद्यार्थियों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। प्रधानाचार्य श्री का आभार प्रकट करता हूं जिनके मार्गदर्शन में यह उत्सव मनाया जा रहा है। कोई भी विद्यालय है उस वो नाम आप ऐड कर सकते हैं। मेरे अनुभव के आधार पर एक बात कहूंगा कि अगर स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को आज अपने माता-पिता से संस्कार मिल जाए तो ये बच्चे दुनिया के लिए प्रेरणा बन सकते हैं। देखा जाए तो बच्चों की शिक्षा का कार्य आज हमारे यह स्कूल के अध्यापक बेखूबी करवा रहे हैं, मगर आयु के अनुसार इन बच्चों को कहीं ना कहीं अभिभावकों से हिम्मत और हौसले की जरूरत होती है। शिक्षक एक विचार देता है, सफलता का सूत्र देता है। उस विचार को सींचने और उसे हरा भरा रखना माँ बाप का कर्तव्य होता है। हो सकता है कोई विद्यार्थी पढ़ाई में औसत अंकों से पास हो, परंतु अगर उन्हें संस्कार और आदर्शों का सहारा मिल जाए तो ये कामयाबी का नया इतिहास लिख सकता है। इसलिए मैं अपने वक्तव्य में यही कहूंगा कि हम अभिभावक गण पढ़ने वाले हमारे बच्चों का हौसला बढ़ाएं, समय समय पर स्कूल में बच्चों के बारे में शिक्षकों से मिलें, बच्चों को बहुमुखी प्रतिभाशाली बनाने के लिए शिक्षकों का साथ दें। विद्यार्थी के माता-पिता और शिक्षकों के तालमेल से उनके जीवन का सफलतम निर्माण होगा। मुझे आशा है हम ऐसा संकल्प लेंगे और अपने बच्चों की कामयाबी का रास्ता खोलेंगे। अंत में इन दो पंक्तियों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूं। उन्हें मंजिल नहीं मिलती जो किस्मत के सहारे हैं, उन्हें मंजिल नहीं मिलती जो किस्मत के सहारे हैं, वह जिंदगी मौत है जो हिम्मत के हारे हैं। इन्हीं शब्दों के साथ दोस्तों आपका धन्यवाद। पूरी ऊर्जा के साथ आप ये भाषण दीजिए, आपका भाषण बहुत अच्छा होगा। धन्यवाद।